आपकी तीसरी आंख खुलने से आपका आध्यात्मिक संबंध कैसे गहरा हो सकता है? तीसरी आंख, जिसे आत्मा का स्थान भी कहा जाता है, योग, ध्यान या अन्य आध्यात्मिक प्रथाओं में आपकी भौहों के बीच एक ऊर्जा केंद्र को संदर्भित करता है। क्या तीसरी आंख सचमुच अस्तित्व में है? तीसरी आंख की अवधारणा वैज्ञानिक प्रमाणों पर आधारित नहीं है, बल्कि यह पूरे इतिहास में ताओवाद, बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म जैसी आध्यात्मिक और धार्मिक परंपराओं में मौजूद है और माना जाता है कि यह व्यक्ति के अंतर्ज्ञान से जुड़ी होती है। विभिन्न धर्मों में तीसरी आंख का क्या अर्थ है? हिंदू धर्म में तीसरी आंख को अक्सर तिलक द्वारा दर्शाया जाता है, जो किसी व्यक्ति के निचले माथे के केंद्र में एक छोटा सा निशान होता है और इसे आपके शरीर का छठा प्राथमिक चक्र माना जाता है। बौद्ध तीसरी आंख को सचेतनता और जागृति से जोड़ते हैं। आप तीसरी आंख को खोलकर उसका अन्वेषण कर सकते हैं। आप तीसरी आंख चक्र को खोलकर उसकी भूमिका का पता लगा सकते हैं। ज्योतिषी और योर राशि चक्र के संस्थापक राकेल रोड्रिग्स कहते हैं, तीसरी आंख की सक्रियता के माध्यम से आप आंतरिक ज्ञान की गहरी समझ प्राप्त कर सकते हैं और सभी चीजों में प्रवाहित होने वाली दिव्य ऊर्जा से जुड़ सकते हैं। इससे आध्यात्मिक संबंध की गहरी समझ और ब्रह्मांड में आपके स्थान की बेहतर समझ पैदा हो सकती है। आप पीनियल ग्रंथि के माध्यम से तीसरी आंख को सक्रिय कर सकते हैं। रोड्रिग्स के अनुसार पीनियल ग्रंथि सक्रिय होने पर तीसरी आंख खुलती है। पीनियल ग्रंथि मस्तिष्क के केंद्र के पास स्थित होती है, आपके नींद चक्र को नियंत्रित करती है और मेलाटोनिन का उत्पादन करती है। समग्र चिकित्सकों का मानना है कि जब पीनियल ग्रंथि सक्रिय होती है तो इससे अंतर्ज्ञान की भावना, विचारों की स्पष्टता और अपने परिवेश के बारे में जागरूकता बढ़ सकती है। अपनी तीसरी आंख खोलने से आपके आध्यात्मिक संबंध और आंतरिक भावनाएं गहरी हो सकती हैं। तीसरी आंख एक महत्वपूर्ण ऊर्जा केंद्र है जो किसी के अंतर्ज्ञान और सामान्य मानसिक और भावनात्मक बुद्धिमत्ता को मजबूत करने के लिए महत्वपूर्ण है। एंजल डॉन, एक अंतर्राष्ट्रीय मानसिक ज्योतिषी, साक्ष्य मानसिक माध्यम और आध्यात्मिक शिक्षक कहते हैं, यह अवचेतन और उसमें छिपी यादों तक पहुंचने से भी जुड़ा है। आपकी तीसरी आंख को सक्रिय करने से आपके मानसिक स्वास्थ्य में मदद मिल सकती है। रोड्रिग्स कहते हैं, समग्र चिकित्सकों का मानना है कि जब पीनियल ग्रंथि सक्रिय होती है तो इससे अंतर्ज्ञान, विचारों की स्पष्टता और किसी के परिवेश के बारे में जागरूकता बढ़ सकती है। उपरोक्त लाभों के परिणामस्वरूप रोड्रिग्स ने नोट किया कि एक सक्रिय पीनियल ग्रंथि चिंता और अवसाद में कमी लाएगी, जिससे आंतरिक शांति की भावना आएगी। माइंडीजी के संस्थापक और ब्रिटिश स्कूल ऑफ मेडिटेशन के एक योग्य ध्यान शिक्षक ग्रिफ विलियम्स के अनुसार, अपनी तीसरी आंख खोलने से आपकी रचनात्मकता, कल्पना, फोकस और खुद की समझ में भी सुधार हो सकता है। अपनी तीसरी आंख का उपयोग करने के लिए इसे धीरे से खोलने के लिए समय और देखभाल की आवश्यकता होती है। यहाँ कुछ तकनीकें दी गई हैं जो आपकी तीसरी आंख खोल सकती हैं।
योग एक आधारभूत अभ्यास है जो आपके शरीर को शांत कर सकता है, आपकी मांसपेशियों को ढीला कर सकता है और आपको अधिक स्वागत योग्य, कम शोर शराबे वाली जगह से दैनिक जीवन में आने की अनुमति देता है। यह आपकी तीसरी आंख खोलने में भी मदद कर सकता है। आप इन्हें मौजूदा अभ्यास में शामिल कर सकते हैं या योग के परिचय के रूप में उपयोग कर सकते हैं। सांस लेने का अभ्यास। सांस एक जीवन रेखा, एक आधारभूत शक्ति और आपके शरीर के भीतर स्वयं को केंद्रित करने का एक उपकरण है। विलियम्स का कहना है कि सचेतन सांस लेने का अभ्यास करने के लिए समय निकालने से आपकी तीसरी आंख को सक्रिय करने में मदद मिल सकती है। मन एक अविश्वसनीय रूप से शक्तिशाली शक्ति है और किसी चीज़ की कल्पना मात्र से संवेदना उत्पन्न हो सकती है, रोड्रिग्स कहते हैं। विजुअलाइजेशन तकनीकों में आपकी तीसरी आंख खुलने और आध्यात्मिक ऊर्जा के प्रति अधिक ग्रहणशील बनने की कल्पना करना शामिल है। तीसरी आंख खोलने की कल्पना करने के लिए अपनी आंखें बंद करें और अपने माथे के केंद्र में एक चमकती बैंगनी रोशनी की कल्पना करें। कल्पना कीजिए कि यह प्रकाश उज्जवल और विस्तारित हो रहा है, आपके पूरे सिर और शरीर को जागरूकता और स्पष्टता की भावना से भर रहा है। यह अभ्यास सामान्य तौर पर आपकी तीसरी आंख खोलने के संभावित सकारात्मक प्रभावों को बेहतर ढंग से समझने में सहायक हो सकता है। व्यक्ति जितनी अधिक देर तक लगातार ध्यान में बैठ सकता है, उसकी तीसरी आंख उतनी ही अधिक मजबूत होती है। ध्यान के माध्यम से अपनी तीसरी आंख खोलने के लिए बैठने के लिए एक शांत जगह ढूंढें और अपना ध्यान अपनी सांसों पर केंद्रित करें। जैसे ही आप सांस लेते और छोड़ते हैं, कल्पना करें कि एक चमकदार रोशनी आपके सिर के ऊपर से प्रवेश कर रही है और आपके पूरे शरीर को भर रही है, रोड्रिगेज कहते हैं। विलियम्स आपकी तीसरी आंख को अनलॉक करने के लिए आपकी भौहों के बीच की जगह पर ध्यान केंद्रित करने या इस जगह में चमकती रोशनी जोड़ने की सलाह देते हैं। आपकी तीसरी आंख के खुले होने के संकेत हर व्यक्ति में अलग अलग हो सकते हैं। कुछ लोगों को उस स्थान पर कंपन या दबाव जैसी संवेदनाओं का अनुभव हो सकता है। आपको अधिक ज्वलंत सपने आना भी शुरू हो सकता है या आप अपने अंतर्ज्ञान से अधिक जुड़ाव महसूस कर सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति का शरीर अद्वितीय है, जैसा कि तीसरी आंख खोलने का अनुभव है। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।